दोस्तों नमस्कार, हमारे चैनल पारंपरिक ज्ञान में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आप चैनल पर पहले बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको अगला वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों हम आपको एक दिव्य औषधि के रूप में हल्दी के बारे में बताएंगे और हल्दी कितने प्रकार का होता है ये भी आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों तो हल्दी का पहले विस्तृत नाम सुन लेते हैं कि इनको क्या क्या बोला जाता है। हल्दी को हल्दर, हलद, हुलुद, हलदल, परसु, मंजल, आसीन, आर्सेनिया, उरु, खुसफुस, जर्दचोबा और इनको हरिद्रा, पीतिका, गौरी आदि नाम से इसको संस्कृत में जाना जाता है। इनका वैज्ञानिक नाम है करकुमिना लौंगा। दोस्तों हल्दी चार से पाँच प्रकार का हमारे देखने में अभी दिख चुका है, बाकी और बहुत सारे प्रकार के हल्दी होते हैं। इसमें मुख्यतः आमी हल्दी, दारू हल्दी, श्याम हल्दी, पूजा हल्दी और काली हल्दी ये प्रायः देखने में आता है। दोस्तों हल्दी का आपको पारंपरिक प्रयोग बताते हैं, हल्दी को कैसे पारंपरिक दवा के रूप में यूज़ कर सकते हैं। प्रायः हल्दी हर लोग जानते हैं क्योंकि हर के घर में रसोई में इनका प्रयोग मसाले के रूप में होता है। दोस्तों जो आजकल के जो सौंदर्य प्रसाधन क्रीम बनता है इसमें भी हल्दी का प्रयोग होता है। हल्दी प्रायः एक प्रकार का भरपूर एंटीबायोटिक है जिसको आप अपने पारंपरिक रूप में इसको लोग पुरानी सदियों से करते आए हैं। जैसे कहीं पे घाव में चोट लग जाना, उस पर हल्दी डाल करके पट्टी बांध देने से भी घाव ठीक हो जाता है। उसी प्रकार का बहुत सारा प्रयोग है दोस्तों, मैं आपको प्रयोग बताते जाता हूँ उसको कैसे कैसे करना है और किन किन रोगों में हल्दी को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि हल्दी को पहले इनके कंद को निकाल करके आप इसको गौमूत्र में उबालिए। जैसे एक किलो हल्दी है तो उसको करीब दस किलो गौमूत्र में उबाल करके आप जब गौमूत्र एकदम बहुत कम मात्रा में बच जाए तो हल्दी को आप बारीक काट काट के सुखा दीजिएगा। उसके बाद इनको पाउडर बना के आप रख करके किसी भी बहुत पुरानी घाव से अगर पीड़ित है या किसी को कैंसर की स्थिति भी बन गया हो, ऐसे रोगों में उसको खाली पेट में तीन ग्राम की मात्रा में आप सेवन शहद के साथ करा सकते हैं। या किसी को गंभीर खांसी, दमा, टीबी जैसे रोग हैं तो उसको भोजन के बाद बकरी के दूध या गाय के दूध के साथ तीन ग्राम की मात्रा सेवन कराते हैं तो पुराने से पुराने सर्दी खांसी का रोग या किसी प्रकार का अधिक उपद्रव कारक क्षय रोग, श्वास रोग हो तो भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, इसके पुष्प का आपको प्रयोग बता रहा हूँ। इसके पुष्प को तोड़ के आप सुखा लीजिए और सुखाने के बाद इसको कहीं इसको आप रख दीजिए सुरक्षित जगह पर, या चाहें तो आप इसको एकदम बारीक पाउडर बना के रख सकते हैं। और इनके पुष्प को अमरबेल जो एक परजीवी होता है उसके साथ अगर करीब एक कप पानी में करीब चार से पाँच ग्राम की मात्रा में ले करके दोनों को मिला करके कुटाई करके उनके रस को पिलाते हैं तो इसमें यकृत रोग, प्लीहा, पीलिया आदि का रोग ठीक हो जाता है। तथा किसी प्रकार का उदर में सूजन हो या जलोदर आदि रोग हो तो भी ठीक होता है। ये हमने अपने प्रयोग में देखा है और आजमाया है। दोस्तों, हल्दी का जो पाउडर है इसको आप अपने किसी भी स्थान पे घाव हो वहाँ आप लगा के बांध सकते हैं, उससे भी ठीक होता है। और हल्दी से काफ़ी जहाँ जॉइंट में दर्द हो वहाँ आप गौमूत्र से उबला हुआ हल्दी में आप सिकाई कर सकते हैं। हल्दी को किसी भी प्रकार के आप क्रीम के रूप में भी, जैसे आप किसी चने के आटे या फिर अन्य आटे में मिला करके चेहरे पर इसको आप लगा के भी चेहरे का जो पिंपल्स, घाव, फोड़ा फुंसी हैं इसको भी आप ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, हल्दी का पूरे शरीर में किसी शरीर में लगाने वाला तेल, जैसे आपका तिल का तेल या नारियल का तेल, इसमें भी आप इसको तेल बना के जैसे एक चम्मच हल्दी डालें और करीब पचास ग्राम तेल में इसको खौलते हुए तेल में डाल देने के बाद आप इसको फ़िल्टर करके रख के आप किसी भी दाग धब्बे पर भी आप ये लगा सकते हैं, या चेहरे में लगाने के लिए या शरीर में किसी स्थान पर दाग धब्बे पड़ गया हो वहाँ लगाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हल्दी का बहुत सारा उपयोग है। सर्दी खांसी से लेकर के सारे रोग, घाव, फोड़े फुंसी या किसी प्रकार के चर्म रोग हो तो भी इसमें बहुत सारा हल्दी का उपयोग है। हल्दी कैंसर से लेकर के सारी बीमारियों को ठीक करने में बहुत कारगर औषधि है। दोस्तों तो ये आपको हमारे चैनल में जो दिखाया गया हल्दी का पारंपरिक ज्ञान कैसा लगा ये ज़रूर बताएंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को शेयर करेंगे।